नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूरज और मैं आज आपके बीच बताने जा रहा हूं दुर्बल अम्ल और प्रबल अम्ल के बारे में, क्योंकि एक स्टूडेंट का डिमांड था, उसी आधार पे मैं ये एक छोटा सा वीडियो आपके बीच में बना रहा हूँ। ऑडियो के माध्यम से और कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से आपके सामने में आएगा, जिसे कि आप नोट डाउन करते जाइएगा, जो कि आपके एग्ज़ाम के पर्पज़ से आपके लिए बेहद ही इम्पोर्टेंट है। सभी अम्लों को उसके शक्ति के अनुसार से दो भागों में बांटा गया है। पहला आता है प्रबल अम्ल, जिसको, जिसे स्ट्रॉन्ग एसिड कहते हैं, और दूसरा आता है दुर्बल अम्ल, जिसे वीक एसिड कहते हैं। सभी खनिज अम्ल जैसे एच सी एल, जिसको हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहते हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल प्रबल अम्ल हैं, जबकि कार्बनिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, टाइट्रिक अम्ल, कार्बोनिक अम्ल, सल्फ्यूरस अम्ल दुर्बल अम्ल की श्रेणी में आते हैं। सभी अम्लों में हाइड्रोजन सामान्य रूप से होती है। प्रबल अम्ल में पूर्णतः आयनीकृत होकर हाइड्रोजन आयन विसरित होते हैं, जबकि दुर्बल अम्ल में आंशिक रूप से जल में आयनीकृत होते हैं। यही कारण है कि जो पूर्ण रूप से पूर्णतः आयनीकृत होते हैं, H plus ion देता है, वह प्रबल अम्ल कहलाता है, जबकि दुर्बल अम्ल आंशिक रूप से आयनीकृत होते हैं। तो एक स्टूडेंट का यह सवाल था, इसलिए मैं आपके बीच में इसके बारे में बताने के लिए आया। अब इसमें से मूल बातें जो थी मैंने तो आपको डेफिनेशन के माध्यम से और समझाने के माध्यम से बता दिया, लेकिन इसमें से आपको याद ये रखना है कि जैसे कि फॉर्मिक अम्ल हुआ, एसिटिक अम्ल हुआ, साइट्रिक अम्ल हुआ, टाइट्रिक अम्ल हुआ, ये सभी अम्ल जो होते हैं ये हाइड्रोजन को आंशिक रूप से रिलीज करते हैं, इसलिए ये दुर्बल अम्ल की श्रेणी में आते हैं। लेकिन वैसे अम्ल जो H plus ion को शीघ्रता से पूर्णतः प्रदान करता है तो वो क्या आते हैं, प्रबल अम्ल की श्रेणी में आते हैं। वो उसके उदाहरण मैंने बताए कि क्या होते हैं, H C L, H two S O four, H N O three, ये सभी यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड और आपका नाइट्रिक एसिड जो है वो प्रबल अम्ल की श्रेणी में आते हैं। ये आ, बहुत तीव्र गति से H plus ion को प्रदान करते हैं और पूर्णतः H plus ion को प्रदान करते हैं, इसलिए इनका नेचर इस प्रकार से हो जाता है। अब कुछ अम्ल ऐसे होते हैं जो कुछ अम्ल नहीं इस प्रकार से कहिए कि कंसंट्रेशन का आधार बनाइए जिसमें कि जल की मात्रा अधिक होती है, वह तनु अम्ल कहलाता है और वे अम्ल जिसमें जल की मात्रा अधिक पाई जाती है, वे सांद्र अम्ल जल की मात्रा कम पाई जाती है, वे क्या कहलाते हैं? सांद्र अम्ल कहलाते हैं और जिसमें जल की मात्रा अधिक पाई जाती है, वे तनु अम्ल कहलाते हैं। अब अम्लों की जो पहचान होती है, वह लिटमस पत्र के द्वारा किया जाता है। यदि नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है तो जबकि क्षार जो होते हैं, वह लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। तो रंगों में परिवर्तन के आधार पर हम यह समझ सकते हैं कि कौन अम्ल है और कौन क्षार होते हैं। अम्ल और क्षार के बाद लवण के भी पहचान होते हैं और जिसके द्वारा इसकी पहचान होती है, जैसे मैंने बताया लिटमस पत्र, तो जिसके द्वारा इसकी पहचान होती है उसे सूचक कहा जाता है, अर्थात इंडिकेटर कहा जाता है। इंडिकेटर के माध्यम से अम्ल की पहचान की जाती है, अम्ल की को कैटेगराइज किया जाता है, बांटा जाता है। अब आर्हेनियस का जो डिफिनेशन है अम्ल के बारे में है कि वह पदार्थ जो जल में घुलकर H plus ion देता है वह अम्ल कहलाता है। आज का इस वीडियो।